Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में समझेंगे cost price and selling price. तो मैं concept of profit and loss पर बहुत सारे पार्ट्स बनाया हूँ, उन सारे पार्ट्स को आप देख लीजिएगा ताकि आपको पूरा कॉन्सेप्ट की क्लैरिटी हो जाए, क्योंकि किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं आप जब आपको 100% क्लैरिटी हो किसी भी टॉपिक पर। तो Profit और Loss पर यदि आपको 100% क्लैरिटी डेवलप करना है तो मैंने ये जो सीरीज बनाई है, ये जो पार्ट्स बनाए हैं कई सारे वीडियोस का, उन सारे पार्ट्स को आप देख लीजिएगा। यदि आप ये पार्ट वन देख रहे होंगे तो पार्ट सेकंड आपके इस वीडियो के एंड में या बिगनिंग में ही आप जो है देख सकते हैं, यहाँ पर लिंक आपको मिल जाएगा, यहाँ पर ऊपर आई बटन को क्लिक करके जो है जा सकते हैं आप, या फिर जो प्लेलिस्ट होगा उसमें जाकर के आप देख सकते हैं। ओके, तो सबसे पहले समझते हैं cost price and selling price इस वीडियो में। तो what is cost price? Okay, what is cost price? तो ये Cost Price वह प्राइस होता है जिसपे हम कोई भी चीज खरीदते हैं। मतलब आप यदि कोई भी चीज खरीद रहे हैं तो जिस कॉस्ट पे खरीदते हैं उसको बोलते हैं Cost Price. जिस प्राइस पे खरीदते हैं उसको बोलते हैं Cost Price. ओके, तो कहने का मतलब ये है कि आप किसी रिटेलर के पास जाएं, आप किसी रिटेलर के पास जा सकते हैं या शॉपकीपर के पास जा सकते हैं कोई ऑब्जेक्ट लेने के लिए, ठीक है, या फिर अमेजन वेबसाइट पे जा सकते हैं कुछ खरीदने के लिए, या फिर फ्लिपकार्ट से ऑर्डर कर सकते हैं, या फिर किसी भी ऐसे इंटरनेट बेस्ड वेबसाइट से आप कुछ खरीद सकते हैं। उन सभी को, उन सभी प्रोडक्ट्स को जो खरीदेंगे आप, जिस प्राइस में खरीदेंगे उसको बोलेंगे Cost Price. ओके, तो हम Cost Price को C.P से डिनोट करते हैं, सी डॉट पी डॉट, या फिर आप शॉर्टकट में C.P यूज कर सकते हैं only. CP means cost price. Okay, ठीक है, तो ये समझ में आ गया कि Cost Price क्या होता है। लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि जब हम Cost Price में एक और एक, एक और प्राइस जो है ऐड हो जाता है, जिसको बोलते हैं हम लोग overhead expenses. क्या बोलते हैं हम लोग? Overhead, overhead expenses. तो ये जनरली क्या होता है, जनरली Cost Price में ये ओवर, overhead एक्सपेंस जो है ऐड करके देता है जनरली। लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि overhead एक्सपेंस जो है बाद में लिखा रहता है। मैं बात कर रहा हूँ क्वेश्चन की, मतलब क्वेश्चन में कैसे दिया रहता है इसके बारे में सोचिएगा बस आप, क्योंकि हमें क्वेश्चन ही ओवरऑल सॉल्व करना है। तो क्वेश्चन में कभी-कभी C.P जो देगा वो डायरेक्ट देगा C.P, ओनली C.P लिखा रहेगा और overhead एक्सपेंस के बारे में कुछ नहीं लिखा रहेगा। तो आप समझ जाइए कि C.P में ही overhead एक्सपेंस जो है ऐड करके दिया हुआ है और वही C.P है, एवरीथिंग C.P वही है जिसका आप यूज करेंगे क्वेश्चन में सॉल्व करने के लिए। लेकिन कभी-कभी क्या होता है C.P भी दिया रहता है और बाद में लिखा रहता है कि, अ, overhead expenses दिया रहता है। overhead expenses में क्या दिया रहेगा, मतलब इसमें इसे दिया रहेगा कि आपने कोई ऑब्जेक्ट खरीदा, जैसे मान लीजिए कि आप यहाँ से खरीदें और इसको आप अपने घर ला रहे हैं, यहाँ है आपका होम, और घर लाने में क्या हुआ कि लेबर चार्ज कुछ लग गया, कुछ लेबर चार्ज, ठीक है, लेबर चार्ज, जो लेबर चार्ज लगा प्लस जो cartage का चार्ज लगा, cartage का चार्ज लगा मतलब कि जो आप जिस कार में ले आ रहे हैं या फिर जिस भी वैन या में लेकर आ रहे हैं आप ऑब्जेक्ट, या ट्रक का चार्ज जो लगा, वो सारा जो ट्रेवलिंग चार्ज है, उन सबको जब ऐड करेंगे, उन सबको ये जो भी जो भी मतलब ये मैं लिख रहा हूँ ना यहाँ पर, इन सबको बोलते हैं हम लोग overhead expenses. मतलब कि जितना भी आपने खरीदा था, पेमेंट दिया था खरीदते समय उस ऑब्जेक्ट को वहाँ पर, उसके अलावा जो एक्सपेंसेस होते हैं उसको बोलते हैं overhead expenses, और उनको भी Cost Price में ऐड करना पड़ता है। और जब हम उसको ऐड करके निकालते हैं तो उसको बोलते हैं हम लोग effective, effective, effective cost price. Effective cost price ये क्या होता है? देखिए, जब आप पेमेंट दिया वहां पे, payment made while buying something, while buying plus overhead expenses, और जो overhead एक्सपेंस हुआ, overhead expenses जितना भी हुआ उसको आपने ऐड कर दिया, तब हम बोलेंगे Effective cost price उसको। और हमेशा क्वेश्चन में जब ऐसे लिखा रहेगा कि Cost Price is this, जैसे दे दिया रहेगा कि किसी ऑब्जेक्ट का Cost Price है आपका टू हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़, और दे देगा कि इसका जो लाने का जो खर्च है या फिर डिलीवरी जो चार्ज है, जैसे कि अमेजन पे खरीदते हैं आप, तो कभी-कभी क्या करता है कि डिलीवरी चार्ज मांगता है। क्यों मांगता है? फोर्टी रुपीज़, फोर्टी रुपीज़ या सिक्सटी रुपीज़ ऐसा कुछ होता है। वो जो डिलीवरी चार्ज है वही है overhead एक्सपेंस, उसको बाद में ऐड करता है। जब ऐड करके जो देता है ना जो कॉस्ट, उसी को बोलते हैं Effective cost price. तो हमेशा क्वेश्चन में ये ध्यान रखिए कि यदि overhead एक्सपेंस ऐड नहीं किया है तो आपको वो ऐड करके Effective cost price निकालना पड़ेगा, और वही Effective cost price का आप यूज करेंगे क्वेश्चन में सॉल्यूशन करने के लिए। मतलब कि इसी को आप C.P मानेंगे, एग्जैक्ट C.P, और इस C.P का यूज करके आप सॉल्व करेंगे क्वेश्चंस। ठीक है, अब कोई दिक्कत नहीं है, बस इतना ही कंसेप्ट है Cost Price का। आगे बढ़ते हैं Selling Price. Selling Price क्या होती है? Selling price, Selling price वो प्राइस होता है जिसपे जो ऑब्जेक्ट खरीदी गई है उसी को जब हम बेच देते हैं तो जिस प्राइस पर बेचते हैं उस प्राइस को बोलते हैं Selling Price, मतलब बेचने का प्राइस। ठीक है, हिंदी में बोलते हैं विक्रय मूल्य। ठीक है, विक्रय मूल्य। और Cost Price को बोलते हैं क्रय मूल्य, मतलब खरीदने का मूल्य। ठीक है, तो खैर हिंदी में तो बात नहीं करना, हमको इंग्लिश में पढ़ना है, राइट। तो Selling Price ये समझ में आ गई, ओके। अब इन दोनों का यूज जहां पे होगा वहां पे Profit और लॉस आएगा ही आएगा। ठीक है, अब इन दोनों की बात करते हैं नेक्स्ट पार्ट में।